दोस्तों, आप रोज़ tv देखते होंगे। tv देखते समय कभी आपने यह ध्यान दिया होगा कि चैनल बदलते वक्त screen पर कुछ नंबर आते हैं। इसके पीछे क्या वजह होती है, ये नंबर क्यों Flash होते रहते हैं? दोस्तों, इसके पीछे एक ठोस वजह होती है। आइए आज हम इसी के बारे में जानते हैं कि tv पर ये जो नंबर Flash होते रहते हैं screen पर, ये क्यों आते हैं और इनका क्या रीजन होता है। दोस्तों, मेरा नाम है गौरव और आप देख रहे हैं why what how hindi channel. TV screen पर आने वाले ये नंबर दरअसल एक तरह के मार्क होते हैं जो tv प्रोग्राम को पायरेटेड होने से बचाते हैं। इन नंबरों को चैनल Anti piracy प्रोग्राम के तहत चलाते हैं। इसमें यह ख्याल रखा जाता है कि कहीं अगर कोई व्यक्ति tv से रिकॉर्डिंग कर रहा है तो उसकी सूचना उस चैनल के पास तुरंत पहुंच जाए। ये सभी नंबर क्षेत्र के हिसाब से tv screen पर Flash होते रहते हैं। इसके जरिए चैनल सभी प्रकार के मानकों का ध्यान रखता है। इन नंबरों को चैनल एल्गोरिदम के जरिए जनरेट करता है। इससे चैनल को यह पता चल जाता है कि किस क्षेत्र के किस tv सेट से किसी प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग की जा रही है। यदि आप किसी टेलीविज़न से किसी डिवाइस को अटैच करके tv पर चलने वाले चैनल पर कुछ भी रिकॉर्ड करते हैं तो ये नंबर सिग्नल जनरेट करते हैं और इन्हीं सिग्नलों के जरिए आपकी सूचना उस चैनल के पास चली जाती है, जिससे आप प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहे होते हैं। दोस्तों, अगर आपने किसी डिवाइस को अटैच करके किसी प्रोग्राम का रिकॉर्डिंग कर भी लिया है तो भी आप इसे डिस्प्ले नहीं कर पाएंगे। डिस्प्ले के समय आपको ये परमिशन की इसमें ज़रूरत पड़ेगी जो आपको नहीं मिलेगी। दोस्तों, ये नंबर रैंडमली आते हैं। यह नंबर किसी भी शो के बीच में रैंडम तरीके से डिस्प्ले होते रहते हैं ताकि उस प्रोग्राम को कोई भी कॉपी ना कर पाए। अगर कोई ऐसा करता है तो वो नंबर उस रिकॉर्डिंग में भी आ जाता है। इससे यह पता लगाने में आसानी होती है चैनलों को कि यह रिकॉर्डिंग किस क्षेत्र में, किस सेट पर या कब की गई है। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आप ये जान गए होंगे कि tv screen पर जो नंबर ये Flash होते रहते हैं ये क्यों होते हैं, इनका क्या रीजन होता है। तो दोस्तों, आज का वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। और दोस्तों, इस चैनल पे और भी वीडियो हैं उन्हें भी देखिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, जिससे इस चैनल पर जब भी नए वीडियो अपलोड होंगे आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाएगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। दोस्तों, इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें क्योंकि इस चैनल पर जब भी नया वीडियो अपलोड होगा तो आपको तुरंत सूचना मिल जाएगी।